हेलो दोस्तों मेरा नाम अवय कुमार हैं और मेरे साथ दॉक्टर सेयत कासीम रसूल इलियास सहब जो की वेलफियर पार्टी ओफ इंडिया के सदर हैं वो बात करने के लिए तयार हैं और हमारी जो यह गुफ्तगू है यह देली में जो इनका पार्टी का हेटकौर्टर है वे दुम में इसां के जरीया क्या है क्योंकि बहुत सारे लोग बहुती कन्फूजन में हैं कुछ लोगे भी कहते हैं कि यह जमात unlike पार्टी बनेगी तहर लग-अलगे तरगी बात दोड़ा इसको क्लिनिफाइब करते हैं पहली बात तो यह कि वेलफे पार्टी एक पॉलिटिकल पार्टी है राजजितिक पार्टी है और एक इंडिपेडिनिट और आज़ाद पार्टी है और यह इसका कंस्टुशन भी और उसका कंसेप पेपर भी पॉब्लिक कव्मिन में के अंदर मौजूद है उसमें उसमें ने साफ दौर पर यह बात कही है कि वेलफे पार्टी एक वैल्यू बेस्पॉलिक्स करना चाहती है वैल्यू बेस्पॉलिक्स मतलब अख़दार पर मबनी सियासत मुल्लों पर आधारी तराजिति मुल्यूं पर आधारी त बखते हैं जब हम यह कहते हैं क prospective क्रब्ण के लिए किसी कमदल आदमी के लिए किसी करप्ट आदमी यह ऑशर वादियां की जिए कोई जगा हूं हमारी पार्टी ओलिए और पॉलिकल गेंस हासिद करने के लिए कोई शौटकत नहीं अपनाएगे नो शॉटकत नो शॉटकत पर पॉलिटिकल गेन करने के लिए जूट बोलना, ये करना, ओँ करना, धोका देना, ये सब कुछ में, हमने कुछ सिधान्त और कुछ उसूल, कुछ वैल्यूस तैयकी हैं, हम लोगों को धोका नहीं देंगे, जो बात कहेंगे उस पर अमल करेंगे, जो वादा करेंगे, उसक स्टेट कहते हैं तो हम बहुत स्पष्ट हैं इस मामले में हमारा मानना ये कि यहां पर हर आदमी को देश के हर नादमी को जो बेसिक सुईधाएं हैं वो मिलनी चाहिए हर सर को छट हर बदन को लिबास हर पेट को दोगत की रोटी और हर हाथ को काम और हर पैदा होने वाले हम कमिटेड हैं अपने इस बात से तीसी बात हम ये कहते हैं कि देश में रिसोर्स की कभी नहीं है लेकिन ये रिसोर्स कुछ हातों में एकुबलेट हो गए हम रिसोर्स का एक्विटेबल डिस्टिबिशन चाहते हैं मुंसिफाना तखसीब हर आदमी की बुनियादी जूरत हातों में अभी ये बताती है हमारे देश के आंकड़े ये बताते हैं कि वन परसंट डोक देश की 99 पर रिसोर्स पर पर पूरे 99 पर लोक जिन्दाई उधार रहे हैं ये जो इनकरसी है ये जो इनजस्टिस है इसको खत्म होना चाहिए तो तीसरी बात यही है एक्विटेब का नाम नहीं है कि हर पांस साल में इलक्शन हो जाएं डिमोकरसी को मतलब जो हमारे देश में डिमोकरसी को इतना हमने महत दिया है बुनियादी तौर पे डिमोकरसी के अंदर हर आदमी को अपनी बात पूरी तरा से रखने की आज़ादी मिलनी चाहिए देश के समविदान जो उसके fundamental rights दिखाए हैं वो पूरी तरह उनको मिलने चाहिए और democracy के अंदर हर आदमी को inclusive democracy होनी चाहिए हर आदमी के शमूलियत होनी चाहिए तो हम चौती बात यह कहते हैं कि हम participatory democracy के inclusive democracy के हाथ में हैं इसी democracy जो इसके आधार पर तैय होती है कि जिसको 51% रोट मिल गया और जिसको 49% रोट मिला उसकी कोई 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 उसका रोल ही नहीं होगा यह democracy मानतिक डिमोकरसी नहीं है जितने फैसले settle government करती है state government करती है उन फैसलों में जो इतने stack holders हैं उन सब को involvement जरूरी है परलिमेंट से आप कानून बना रहे हैं किसानों के बारे में किसानों से आप पूशने कोशिश नहीं करते हैं यह जो तीन कानून के उपर में किसान इतना हंगामा कर रहे हैं क्यों से बात ही नहीं कि क्यों उनकी क्या प्रालम है उसको कैसे हल किया जाना चाहिए ये जो चानुन हम ला रहे हैं आपके हित में है या नहीं है ऐसी कोई बात नहीं है तो ये डिक्टरिशिप है कि आप एक कारून बनाए है आपके पास मिजॉरिटी आगी परलिमेंट के अदर यह democracy नहीं है यह dictatorship है democracy का मतलब हुता हैendra इन्वाल्मेंट public का involvement होना चाहिए public जिन लोगों ने आपको चुनकर भेजा है पार्लिमेंट के अंदर उनसी को आप bypass कर दें और उसके बाद कहीं कि हम आगे मालिक बन गए है जिस तरह से चुनाँ होते हैं वो भी आप देख रहे हैं तेकि ठीक है मान ले चुनकर आप भेजेगे हैं चुनकर भेजेगे तो आप तो हमारे नमायन दे हैं ना परल्लमेंट में परल्लमेंट में अस्पेली में you are our representative we expect that whatever decision you take or whatever laws you made you will consult us you never consult us चाहे education policy हो economic policy हो health policy हो आप चीज़ के अंदर जो stack holders हैं उनके साथ consultation जरूरी है उसी को हम कहते है पाट्सपेटे democracy उसी को हम कहते हैं inclusive democracy democracy के अंदर चाहे आदमी की संख्या कितनी च्छोटी हो कितनी microscopic minority हो कोई कास्ट है कोई community है उसके basic rights को आप च्छीन नहीं सकते basic right हर फर्द का हिस्सा है उसको मिलने चाहिए तो सर आप तो कह रहे हैं बात welfare की आप बात करते हैं democracy की आप कह रहे हैं कि हर हाथ को काम मिले रोजगार मिने basic facilities मिलें फिर क्यों कुछ लोग कहते हैं कि आपकी party मुसल्मानों की अभी हम उस पर आते हैं पांच भी बात हम यह कहते हैं कि हमारा देश जो है वो किसी एक धर्म के मानने वालों को देश नहीं है किसी एक कल्चर के मानने वालों को देश नहीं है यह multi-religious multi- multi-linguistic society है तो यह एक प्लूलर मास्ट्रा है मख्लूत मास्ट्रा है प्लूरर मास्ट्रा है तो यह diversity को बाकी रहना चाहिए तो सर आते हैं उसी सवाल अभी हम उसमें आ रहे हैं तो हम यह कहते हैं पांच वा पॉइंट हमारा यह है welfare party cultural federalism लाना चाहती है देश में cultural federalism state को हमा culture इस मुल्क में thrive कर रहे हैं उन सब को federalism culture होना चाहिए उनको आजादी मिनी चाहिए मतलब आप चाह रहे हैं कि culture के मामले में जो लोगों को खुद मुखतार और जो अलग अलग communities है उनको खुद मुखतारी दी जाए ताकि कोई एक central leadership सब कुछता है नहीं किसी एक आप अच्छी बाते कर रहा है तो लोग क्यों करें कि मुसल्मानों कि पर्टी एक लोग हमारे बहुत सारे लोग बात कहते वक्त में उसका कोई आधार नहीं पेश करते हैं बहत असान हो गया किसे बहूँ और बिजिए पी ने इस परंपरा को बहुत आगे बढ़ा है हमारा कहना वे पुष्होनुट की справ और हुपार्टी जहता है। कोचOW कोटी पोलब का यह कोटिकली पॉल्टी इमपावर्ड है एक हम दो के लिए एक पार्टी मोझhaft तो यहादो किसी और पार्टी में कूई जाएगा दलितों के लिए एक पार्टी मौुझूद है। तो कौन लोग आपके पार्टी में आरे हैं? नहीं हमारी पार्टी में तो सब लोग हैं कम ज्यादा की का अप फरक है ज़्यादा कौन है कम कोन है जहारे सबसे जयादा politically empowered community जो है मुसमान है तो what natural सबसे जयादा politically disempowered un empowered disempowered र tendency então रहे गये है जो भी कही आप उसको लेकिन सबसे जयादा politically weightless politically marginalized community कर कोई है तो मुसलमान है इसलिए सब्सद्र भी हंदागराता हैं अगर बात कोई कहें ख़वातीन धलीद ख़वातीन भी है हमारी नैशनल टीम में खववातीन हैं उर Visit mon Any जामपल हमारी एक जन्रसेकेर्ब्री खातून है हमारी एक नैशनल सेकेर्टी खातून है और ये हम देखे हम खवातिन को भी ज़्यादत आदमे लाना चाहते हैं अपनी पार्टी में नवज़ानों को भी ज़्यादत आदमे लाना चाहते हैं बजर्गों में लाना चाहते हैं लेकिन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के सेस्वे में एक बात मानकी चलना चाहिए आपको स्क्रावार में मिलती इसको Mass Support नहीं है उसको आवक सीरियस जादा नहीं लेते हैं वो कहते हैं जब तक तक इस जितेंगे निये हैं देखे सवाल ही पार्टी को लोकल बॉडी के अंदर कामियाभी बिलना शुरू हुई है कहा हम लिए हैं खेरला में हमको 42 सीट्स हमने जीती है लोकल बॉडी की और उसके अलावा भी जीती है के अध्य करनाटक के अंदर तकरिबutes 10 सीटें कार्पोरेशन की और 52 सीटें लोकल बॉडी की जीती है लोकल बॉडी स्मन्द पंचाएट की उसका आद मनाराश्टा में हमने का नौट इंडिया में गार्फारेशन के सीटें civic की बंगाल के में पूंद्ल इंडिया शुरू हो और हम नॉर्थ इंडिया में भी हमने पार्ट पेट तो किया है लेकिन भी हमको कोई सकस्स नहीं मिली है नॉर्थ इंडिया यूपी और दिल्ली वकरा में लेकिन हमें उमीद है वह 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 वाक्त आ जाएगा मसलब बात कहने जा रहा हूं वहसल में कि जब तक आपको लोग ज हमी जमीन पर आपको काम कैसा है तो जहां लोकल बर्डिकल इस जीता है जहां हमने कारप स्वेशन आप गलगा है उसको उस फाथ फड़का पूरा इस्तमाल होता है तो हम्हें यकीन है उ Mai एक ऐसा की रास्ते से हम step by step पार्लिमेंट अरसम्भी तक भी पहुंचेंगे अगर आप केरला का जो आपने एक्जांपल दिया तो वहां पर आपको कामयावी मिली है मुस्लिम लिग भी है तो सर्थ आप आप देखते हैं कि कई मकामात पर बहुत सारी पार्टियां जिनके अंदर में म पैदा होता है माइनोर्टी के बीच में और यह कहीं न कहीं यह भी यह भी क्रियेट करने का एक इंप्रेशन करता है मैजॉरिटी कमुनिटी के जो पॉलिटिक्स करते वह भी इस चीजों को बेचने की कोशिज करते हैं कि देखो मुसलमानों के बीच में इतनी पार्टिया तुम हिंदू लोग उनाइट नहीं होते हो इस तरह की जी इस तरह की चीज़ें आप देखिए अगर आप इस बात बात करते हैं हमारे देश में इस वक्त में मोर देन 2000 पार्टियां रिजिस्टर्ड एलेक्शन कमिशन से मोर देन 2000 पार्टियां और जाहर हो सब मुसलिमां चंद पार्टियां हैं परे मुलक में यह कहना कि मुसल्मानों के पार्टिया यह बात घलत है जो पार्टियां अपने है मुसलमानों के लिए कहती है आगे बढ़ करते है और दोसरा है आपके क्वानल की थैट कि सब्वेशन केखर वह नहीं प्रूनल कर दो से लोग तो करने कि शози क्वानी नहीं किया हैं हमने कभी यह नहीं कि दावा नहीं किया और हम है हमारी पार्टी सबुस्राइ़ को साथ लो है कि लांट है जो हमने पपलीक के साम Ke remained सब पर लागु होते हैं सब के लिए उसके काम के बात काते हैं एक लोसी बाद कि है के यह मस्लमानों के इतनी पार्टियां खड़ी हो गई यह बात सही नहीं है बहराद देखे हर पार्टी अपने दावे के साथ मैदान में आती है अब आप देखें नहीं उत्ता प्रदेश के अंदर देखिए कितनी पार्टीयां पहले से मौजूद है हर कास की एक पॉलिटिकल पार्टी है यह प्रदेश के नदर नेगे तो आपको लगे है इतनी पार्टिया नदर भी नहीं आती है पॉलिट्शन कमिशने उफिंडिया से तक रिदिद आप बहुत सारे पार्टी ओने लिगिन खासकर जो फोकस होता है इस जो मुस्लिम लीडर्शिप आले पार्टीया है उसी की तरफ मीडिया ज्यादा फुकस कर रही है और दिखा रही है मनफी थोर पर लेकिन मीडिया तो बहुत सारे चीज़ें एक भय पैदा करने हैं चोड़ी इस बात को हम यह एक आप ने बताया कि आपकी पार्टी इतना काम कर रही है लेकिन आपको लग रहा है कि हैदराबाद के को एक थ्रेट के तौर पे पेश करना बीज़ेपी को सूट करता है और आप देखा होगा जब अवेसी साब ने कहा था कि हम उत्तर प्रदेश में सौ सीटों पर एलक्शन लड़ेंगे तो सबसे पहले वेलकम किया था योगी योगी साथ में और यह का था हम आपको वेलकम क किया रहते हैं वह भी कोई नैशनल इश्यू होता है और अगर वह उत्रप्रदेश समतालिक हो भी हार समतालिक हो तो आप देखिए गहा क्यों वह समाजवादी पार्टी के आदमी को हुण दो बुलाता है þिन mineral rights को वह बुला ते इस संभीत पात्रा को एक द्रा शु जाओं बिहार में, माले जी, कि मुसल्मानों की इस मिली रहनुमा को आप जानते हैं कि नहीं, इसे स्कोलर को जानते हैं कि नहीं, लोग बहुत जादा नहीं जानते हैं, लेकिन हैदराबाद की लीडर को सब को ही जान रहा है, और उनको समझता है कि मुसल्मानों के वही लीड हैं और बहुत ही नीगेटिव तरहीं के से बहुत सारे इस चर्फ चल रहे उसके वज़ें वही है ना देखिये हैं होता है असरा जोन बोलते हैं आप मुझे बताइए आप परलिमेंट को चिन को जानते हैं देखते हैं पार्लिमेंट में किसी भी पार्टी को उसकी संख्या के बुनियाद पर टाइम रौट होता है अगर अब कर एक आद्मी है से पार्लिमेंट बिलेगा किसी कि सथाफ प्रूमा बात करते हैं दस मिनिट 15 मिनिट लंबा चुला बाशन देते हैं कोई रॉक ठोक में होती है इत्राब बहुत मामली इसी राप्टक होती है अज़ रवीट, अचा, कन्कूलूर कीजिए हाँ, फ़र कन्कूलूर कराँ, अज़ कन्कूलूर कीजिए यह सिल्सा चलता रहता है एक डिन स्पीज बढ़िया होती है तो मैं जाड़ी, बढ़िया हوتी है जितने प्रावलम से एक आदो प्रावलम को छोड़के वो सब वो प्रावलम से जो इस मुलके हर आदमी के प्रावलम है education का problem हो unemployment का problem हो उनके कारोबार का problem हो उन पे जो lynching के वाकियात हो रहे हैं वो हो तो आप देखें कमो बेश हर marginalized community साथ ये हो रहा है आप प्रेजिड अगर इस तरह करते हैं कि मुसल्मानों को साथ ये जल्म हो रहा है और मुसल्मानों को ये हो रहा है तो आप एक मुसल्म narrative खड़ा करते हैं अगर हम ये कहते हैं कि बई इस मुल्क के मिसाल तुमें मैं चैंड बाते हैं आप साम रुकते हूं हमारे देश में कुछ कानून बरे हैं कुछ पॉलिसीज बनाई है यूपियस सरकार ने बनाई थी मैं से मन रेगा है नरेगा नरेगा में कावई जितने गाउं देहात में काप करने वाल मजदूर है जब बारिश हो जाए कारोबार खत्म हो जाए यानि मजदूरी खत्म हो जाए या जब सूखा पड़ जाए मजदूरी खत्म हो जाए तो ऐसे दिनों में के गिस जाती है आप आपका प्रिजिंटेशन कैसा होता है इस पर आपको डिपन करता है आप प्रिजिंटेशन यह करते हैं कि वह अगर इवन इस सब्सक्राइब करनी चाहिए कि यह देश के हिद्मे नहीं है कि आप एक पर्टिकुलर कम्मुनिटी को माइलाइज करते हैं एक बात तो यह हुई है कि आप में दिखा होगा कि मसल्मानों में आम तोर पर यह जो गोश्ट का कारूबार है यह मुसल्मान लोग करते हैं यह यह बहुत ज्यादा नहीं है मैंने तो यहां तक सुना कि बहुत सारे कंपणियों के मालिक नोन नहीं वो तो उसकी एक्ष्प है और कुराइश विरादरी पूरी उसी वही कारवार करते हैं और यह दो लग्सा के मौके पर बड़े प्रमाने मसल्मान स्लाटरिंग करते हैं जान दोनों की एक लंबे अर्थ सब किया होता था कि स्लाटरिंग के बाद जो खाल उपर की निकालते थे खाल वो खाल देड़ लेदर काम बंदों नहीं हो गया मतलब एक पर्टिकुलर ट्रेट को कोई एक पर्टिकुलर कमड़ी कर रही है तो इसको इस तरह डाउन प्लेग कर दिया जा है कि जो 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 चीजे 200 पर में बिग जाती थी तिया पचीस सुरों भी लो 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 आप उत्तर प्सक्राइब दिवान नहीं है दिवान ही नहीं है मतलब कि वह ट्रेणरी बंद की जा रही है लेदर का काम बंद किया जा रहा है चमडे से जुड़े हुए जो बैंबार है जो तिजारत है उसमें सरकार की पॉलिसी बिल्कुल सही नहीं होने की वज़ासे जब वो इंडस्ट्री परिशा तक भाताए है हर बड़े शहर में कोई न कोई एक कॉटे इंडस्ट्री मुसमा न पास्के में ती वर था बातर करेहिंगे शूड़ी कहीं तालہ कही बना कप्ड़ा कहीं साढ़ी यह इए बंतन अहां His Snap का का रोबार था चमयन का कानपूर में आप देखिए पूरा कारोबार वहां से लेकर यहां तक सब बैड़ गया है इस वक्त में तकरिमें उसकी वो खत्म होगी वो किसका देखिए मुसल्मानों को नुक्सान हुआ तो आप कह रहे हैं कि इस चीजों को एक लाजर प्रस्पेक्टिम में उठाने की जरूरत है मगर मैं बात कहdU को उसको उस्ता उठाने के विए कहना कि यह मसल्मानों कर इख आ रहा है आप देश कर नुक्सान होता है तो क्या है था बिजईबीव फायदा हो हमें नृग्जवाता है अगर हमको दस सीडें मिल जाएगी असंबली में बार्लिमें अगर सबतार्टरतम्हाद्री में दस सीडें को कि बंदेश नी तो लेकिन ये तो ठीक लेए जनीम है पिर मोंने तॉ आजा लिए कि आप देखिए बिहार में उत्व बिहार में असुद्धिन अवेसी की पार्टी ने में पांस सीटे जी ती है ना लोग ये कहते हैं कि उसने जितने सीटे खड़ी की थी वहां पे जो सेकुलर फोर्से तो नुफसान नहीं पहुचा है तो उसकी वहां मौझूद्गी से सब्सक्राइब करोना करी मामला है और यह मैं समझता हूं कि इस वक्त में अगर आप महां कोई कमनल पॉलिटिक्स को ना होने दें तो यह खतम जाएगी तो आपके उपर बीज़ाम लगेंगे अगर आप किसी स्टेट में जाएंगे और सीट जीतेंगे तो सीट जीतने की ब अच्छी बात है नहीं आया तो उसके लिए हम काम करेंगे लेकिन जो नेरिटीव है उनके गेम में हम कमनल नेरिटीव निबनने देंगे नमबर एक बीज़ेपी जो चाह रही है कि यह जो बुनियादी सवालात हैं पब्लिक के हैल्थ का इशू है एजूकेशन का इशू है परफॉर्मेंस का इशू है इस पर बात ना हो कमनल एंगल पर बात है तो आप कह रहा हैं कि आपकी पार्टी वेलफेर और पार्टी पार्टी ऑफ इंडिया इसकी एक खास शिनाख इस वज़ा से है जो दीगर मुस्लिम रहनमाओं की जो पार्टी है कि यह अपने उसूल के साथ समझाओतान नहीं करेगी और किसी अगर मुसल्मानों के मसले को भी देखना है तो उसको… तो अगर आप समधान चाहते हैं तो इसको पेश करने का तरीका भी उसी तरह कर दीजिए मैं आप देख रहे हैं देश में क्या हाल है एकॉनमी बिल्कुल डाउन है नौजवान हम जैसे लोग बेरोज़गार हैं नौजवान जो बहुत ही ब्राइब लोग थे उनको जेल में डाल दिया गया कोई कारोबार नहीं चल पा रहा है लासे लोगों की तैर रही है लोग ऑक्सीजन के बगार मर रहे हैं और दूसरी तर आपके पास experience है तो इसमें आपकी party क्या रोल अदा करेगी और कैसे इस भयानक सिच्वेशन से निकला जाए और आप उन लोगों को भी पैगाम देजिए जो लोग समझते हैं कि भारत जो है हिंदू-मुसल्मान सीख हिसाई धरम के मानने वाले नहीं मानने वाले औरत मर्द दलित पिछडा सब का मुनक है यहां पर किसी एक की नहीं चलेगी ऐसे लोगों के लिए भी क्या आपके लिए पैगाम देगे दो बाते मैं कहारे हैं अगर आप उत्तरप्रदिश के तना दूर्म बात कर रहे हैं तो मैंने हमने कोशिश कियो हमारी कोशिश चल रही है कि जि के अंदर तक्रा होना हूँ और तालमेल किसी या तो आप कौालेशन बना लीजे या तालमेल कर लीजे सीटों का अड़्जस्मेंट लेकिन एक दूसे खलाब अपने कंडिट मत दीजिए अगर आप चाहते हो तो परदेश के अंदर कमदल फोर्स को डिफीट करना तो समाज अज़ादी पार्टी बहुजन समाज पार्टी कांग्रेस पार्टी लोगदल और जितने चोटे वोटे गरूप हैं इंके दरम्यान में एक अंडरस्टेंडिक बननी चाहिए इसके हम कोशिश कर रहे हैं कि एक बड़ा अलाइंस बने दो बाते हमने बने पर या तो अलाइं थोपी नहीं जाएगी बलके सब मिलकर कुछ बातों पर समझे होता कर लेंगे यह यह हमारी कामन मिल्मम प्रोग्राम होगा अगर हम पावर में आते हैं तो इसको हम लागू करेंगे इसका तजबवा हमारे अब पहले भी हो चुका है होता रहा है कोईलेशन कोर्टन में हमे लोग तो मुझते हैं आबादी जो है वो बहुत बड़ा करस है इस तरह बात करते हैं जो आजकर नैशनल ने जो इसमें बात है आज कर दमाने में खुद मोदी साथ बाहर के देशम जाके जब भारत को तारूफ करवाया तो एक सो पैंटीस क्रोड़ों का देश भारत देश और कहा कि हमारे यहां इतना हीमन रिसोर्स है आप आईए इन्वेस्मेंट कीजे आप आईए यहां पर आपको चीप लेवर मिलेगा यह बात कहते हैं जो काम दोलाग रुपे में इंगलेंड में कोई कर सकता है उसके लिए 20,000 में यहां करने की दिल्दी में लोग तैयार है ना चाइना में क्यों तरकी हुई पहले उन्होंने हुमन रिसोर्स को अपना एक असेट के दोपे करूंगा बात में उन्होंने भी यह गल्ती की कि उन्होंने सोचा कि पॉपलिशन बहुत बढ़ गई है रिसोर्स घट रहे हैं पॉपलिशन बढ़ रही है तो उन्होंने य कुछ दिन के बाद नोवेर हो जाएंगे हमारी परक्रिश और आप यह जो उत्रप्रदेश में यह जो योगी सरकार ने टू चॉइल नौम वाली पालसी लाई है यह भी उसी डारेक्शन के अंदर है आप चाहे नहरेटु यह सेट करने कोश्च करें कि मुसल्मानों की संख्य कुछ रहे तो मुक्तसर तोर पर बता दीजिए कि आपने तो कहीं दिया कि एक पंडिस्टांडिंग हो और कोई एलाइंस हो जाए तो और बहतर है आम जो हिंदू या मुसल्मानों उनकी लिए कुछ आपके पैगाम है तो उनके जी मैं यह बात कहने चाहता हूँ आपकी एक देश है उसके पास बहुत जादा रिसोसेज है उसके पास नैच्रल रिसोसेज भी है उसके पास हुमन रिसोसेज भी है और असल चीज जिसकी जुरुत है हमारे देश के अंदर एक दूसरे का आधर करना चाहिए एक दूसरे का समान करना चाहिए देश के अंदर हिंदू narrative ख़लाने होना चाहिए, हर language के लोगों को, हर भाशा बोलने वाले को, हर culture पे चलने वाले को, हर faith पे चलने वाले को, हर धर पे चलने वाले आदमी को, यकसा नजर से हमको देखना चाहिए. और हमें politics में भी उन पार्टियों को prefer करना चाहिए, जो एक vision के साथ मैदान में आएं, और वो ये narrative सेट ना करें, कि ये हिंदू हैं, ये मुसल्मान हैं, हमें इनकी बात करनी हैं, इनकी बात नहीं करनी हैं, ये narrative देश के हिट में नहीं है, एक बार, इसी बात मुझे कहना चाहिए, ये देखे हमारे देश के अंदर, हमारे देश की सबसे बड़ी समस्या ये है, हमारे देश में एक बहुत बड़ी population ऐसी हैं, जो have not की category में है, उसकी बुनियादी जूरते पूर नहीं हो रही है, मैं बता चातूँ आँँ आपको, मैंने जिस जगह से election लडाता है, जंगीपूर, वहां ऐसे कई खानदान हैं, जो एक वक्त खाना खाते हैं, या खाना खाते हैं, जंगीपूर वेस्ट बेंगॉल में है, जहां से सर 2019 में, वेर्फियर पार्टी से लेक्सिस लड़ी हैं, जो चावल के साथ डाल नहीं मिलती तो नमक खाते हैं, मिलाकर, तो और एक जोड़े के अंदर नगज़ारते हैं, बहुत सारे लों पस कपला नहीं पहनने के लिए, घर नहीं रहने के लिए, यह दो बेसिक चीज़े हैं, यह सब को मिलनी चाहिए, तो मैं यह कहना चाहता हूँ, कि हमारा देश की सबस्या यह नहीं है, कि हिंदू का कल्चर और मुस्लिम कल्चर और हिंद का डॉमिनेशन को लिए हमारा देश का प्रॉलम यह है, कि यहां से पावर्टी खत्म होना चाहिए, यहां से अनिम्प्लाइमेंट खत्म होना चाहिए, यहां पर लोगों की जो बनियादी जूरते हैं वो पूरी होना चाहिए, यहां पर पीस रहना चाहिए, यहां पर आगे बढ़ने तरकी करने के का स्पेस बाकी रहना चाहिए, य ये काम अगर प्लिटिकल पार्टी इसको पूरा नहीं कर रही तो देश के लोगों को आगे बढ़के आना चाहिए मैदान में और उन्हें किसी कमनल एजिंडे के तहट किसी इमोशनल जजबाई तकर लोगों से मुतास्र होकर फैसले नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं कुछ नही पार्टी की आइडियोलजी उसके गोल्स क्या हैं और कैसे वो पार्टी अपने आपको जो दीगर सियासी जमात है उससे अपने आपको अलग देखती है और हमारे साथ बात कर रहे थे डॉक्टर सय्यद कासीम रसूल इल्यास सहाब जो की अभी वेलफियर पार्टी का जो द टॉपिक पर जो भी इंपोर्टेंट टॉपिक है हम फिर आपसे आपसे बात करेंगे और सर आपसे ही बात करेंगे तेंक्यों शुक्रिया अग्यों